Hello guys, I am Rikki and you are most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. जैसा कि जानते हैं हम लोग फिजिक्स देख रहे हैं और फिजिक्स में चैप्टर चल रहा है ऑप्टिक्स अर्थात प्रकाश। तो प्रकाश में इसके पहले वीडियो में हम लोगों ने समतल दर्पण को समझ रहा था, उसमें जो परावर्तन होता है उस चीज़ को समझा था। आज हम समझेंगे कि जो समतल दर्पण होता है, है ना, अगर दो समतल दर्पण है उसके बीच में किसी एंगल पर किसी वस्तु को रखा जाता है तो उसके बाद उसमें उस वस्तु की कितनी प्रतिबिंबें बनेंगी, इस चीज़ को आज हम लोग समझेंगे। इसमें कुछ कंडीशंस हैं कि अगर मान लें दो समतल दर्पण रखा हुआ है और उसके बीच में कुछ कुछ एंगल पर कोई जो है कोई ऐसी वस्तु रखी गई है तो उस वस्तु का कितना प्रतिबिंब बनेगा, अर्थात नंबर ऑफ इमेजेज कितने होंगे, उसके प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी, इसको निकालने का कुछ फॉर्मूला है, आज हम लोग उसको देखने वाले हैं। और यहाँ पर समतल दर्पण का टॉपिक एंड हो जाएगा आज। चलिए इसको पहले समझते हैं। क्या कह रहा है, यदि दो समतल दर्पण थीटा कोण पर झुके हों। अब क्या कह रहा है, दो समतल दर्पण है, दो सिंपल मिरर है जो थीटा एंगल पर झुका हुआ है, अर्थात दोनों मिरर जो है इस तरह रखा गया है कि उसके बीच का एंगल थीटा है, अर्थात किसी एंगल पर दो मिरर को रखा गया है और उसके बीच में किसी ऑब्जेक्ट को रखा जाता है, तो उसकी उस ऑब्जेक्ट की कितनी इमेजेज बनेंगे उस समतल दर्पण में, इसको निकालना है। और यह न्यूमेरिकल फॉर्म में एग्जाम में पूछा जाता है और बहुत ईजी है, आप समझ जाएंगे आसानी से। तो यदि दो समतल दर्पण थीटा कोण पर झुके हों तो उनके बीच, किनके बीच, दोनों दर्पण के बीच रखी वस्तु, दोनों दर्पण के बीच में जो रखी वस्तु है उसके प्रतिबिंबों की संख्या की गणना निम्न प्रकार से की जाती है। अर्थात उसकी गणना हम लोग किस प्रकार करेंगे यह हम आगे देखेंगे। तो बात यहाँ तक स्पष्ट है कि दो समतल दर्पण किसी थीटा एंगल पर रखा गया है और उसके बीच में कोई एक कोई वस्तु रखी गई है, कोई ऑब्जेक्ट रखी गई है, तो उस ऑब्जेक्ट की कितनी इमेजेस बनेंगी, कितनी उसकी नंबर ऑफ प्रतिबिंब होगा, इस चीज़ को निकालना है। और इस पर जो है कुछ इसका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसको हम लोग समझते हैं। तो इसमें मित्र तीन केस होता है। देखिए तीन केस मतलब क्या कि वस्तु को जो रखने का तरीका है वह तीन तरह से होता है और उस तीनों को हम लोग अच्छे ढंग से समझेंगे। सबसे पहला जो इसमें निकालने का तरीका है, देखिए इसका बेसिक है, तो हर चीज़ का कुछ ना कुछ बेसिक है, लेकिन जब हम सीखते हैं तो पहले हमें धारणा मजबूत करनी होती है, फिर बातें समझ में आती है। धारणा मजबूत करने का बात, बात, बात मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए अब मैं जो कहने जा रहा हूँ, अगर 360 बटे थीटा, अब आपके मन में आता होगा कि ये 360 कहाँ से आया, थीटा कहाँ से आया। थीटा तो आप जानते होंगे कि वह एंगल है जो दोनों दर्पण के बीच में जिस एंगल पर कोई ऑब्जेक्ट रखी गई है वह एंगल थीटा है। और 360, अभी 360 को आप मान लीजिए, क्या यदि 360 बटे थीटा एक सम संख्या है, है ना, अगर 360 बटे थीटा एक सम संख्या आए तो प्रतिबिंबों की संख्या बराबर 360 बटे थीटा माइनस वन। यह हो गया आपका पहला कंडीशन। यह कह रहा है कि जिस एंगल पर दो दर्पण के बीच में कोई वस्तु रखी जाएगी उस एंगल को आप पकड़िए, उस एंगल से आप 360 को डिवाइड कीजिए और भाग देने के बाद जो भागफल होगा वह अगर सम होगा, है ना, वह अगर सम होगा, इवन नंबर होगी, तो उसमें प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी, 360 बटे थीटा माइनस वन। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पर 90 डिग्री को रख लिया, हमने ये मान लिया कि दो समतल दर्पण के बीच में जो ऑब्जेक्ट रखी गई है वह 90 डिग्री पर रखी गई है। दो समतल दर्पण के बीच में जो ऑब्जेक्ट रखी गई है उसकी एंगल कितनी है, 90 हम मान लेते हैं। तो 90 डिग्री पर है। अब 90 जैसे ही हुआ तो 90 से हम 360 को 360 को डिवाइड करेंगे तो ये 94 जा 360 हो जाएगा, ये चार बार में कट जाता है 360। चार एक सम संख्या है। अगर सम संख्या आ रहा है तो आपको क्या करना है, उस सम संख्या में से एक घटा देनी है, अर्थात फोर माइनस वन कितना हो गया, तीन, और यही नंबर ऑफ इमेजेज आपका आंसर हो गया तीन। देखिए 90 डिग्री पर झुके दो समतल दर्पण के बीच प्रतिबिंबों की संख्या 360 बटे थीटा माइनस वन, अर्थात 360 बटे नब्बे माइनस वन, तो नौ चौके छत्तीस, यहाँ चार माइनस वन कितना हो गया, तीन। यह तीन ही आपका आंसर हो गया और यह जो है नंबर ऑफ इमेजेस कितने हो गए, थ्री, यही आपका आंसर हो गया। तो दो समतल दर्पण के बीच में अगर कोई ऑब्जेक्ट 90 डिग्री पर रखा जाए तो उसके इमेजों की संख्या कितनी होगी, तीन होगी। यह आंसर हो गया। और प्रश्न क्या रहेगा आपको एग्जाम में कि दो समतल दर्पण के बीच में 90 डिग्री पर रखे किसी ऑब्जेक्ट के इमेजों की संख्या कितनी होगी, तीन। अब एक कंडीशन तो यह हो गया कि अगर 360 बटे थीटा का मान सम संख्या आता है तो उसके भागफल में एक माइनस करते हैं। जैसे यहाँ 90 था, 360 में हम 90 से भाग किए, चार आया और चार में चार को देखे कि यह सम है, सम है तो उसमें एक माइनस करना है, अर्थात तीन हमारा आंसर हो गया। अब देखिए अब कंडीशन दूसरा है, यह तो सम वाली बात हो गई। अगर 360 बटे थीटा का मान विषम हो गया है ना, अगर यदि इफ है ना 360 बटे थीटा एक विषम संख्या हो जाए, ओड नंबर हो जाए, तो प्रतिबिंबों की संख्या क्या हो जाती है, वही हो जाती है, अर्थात 360 बटे थीटा ही रह जाती है। जैसे मान लीजिए हम इसके संदर्भ में बात करते हैं कि जैसे 360 बटे थीटा है, अगर यहाँ थीटा का मान 30 डिग्री हो गया है ना, 30 डिग्री हो गया, तो 30 से जब आप इसको, इसको 30 से जब आप 360 में डिवाइड करेंगे तो कितना होगा, 12 होगा। भागफल क्या हो गया आपका, तो भागफल आपका सम हो गया, इस 30 नहीं चलेगा। जैसे मान लीजिए हम 40 लेते हैं, क्या ले लिए, जैसे मान लीजिए थीटा की वैल्यू हमने 40 डिग्री रख दी, तो 40 से जब हम 360 को डिवाइड करेंगे तो भागफल 9 होगा, और वह जो 9 आया भागफल, तो यह क्या हो गया, एक विषम संख्या है। 9 क्या है, एक विषम संख्या है। हमने कहा था अगर भागफल सम संख्या होगा तो एक घटानी है, लेकिन अगर भागफल विषम संख्या आ रहा है तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात नंबर ऑफ इमेजेज कितने हो जाएंगे, 9 हो जाएंगे, और यही हमारा आंसर होगा।
अर्थात क्वेश्चन यह रहेगा कि अगर दो समतल दर्पण के बीच में किसी ऑब्जेक्ट को 40 डिग्री पर रखा जाए तो उसके उसके इमेजों की संख्या कितनी होगी? तो यह आंसर होगा 9। डायरेक्ट आप जब 40 से 360 को डिवाइड करेंगे, भागफल मिलेगा 9 और 9 एक ऑड नंबर है, एक विषम संख्या है। तो विषम संख्या अगर आ गया भागफल में तो वही उसका क्या होगा, नंबर ऑफ इमेजेज होगा। अर्थात इसमें ना तो एक माइनस करना है ना एक प्लस करना है, कुछ नहीं, सीधा जो आ गया वही हो जाएगा। तो यह आंसर कितना हो जाएगा, 9। यह अब देखिए, यह तो आपने दो चीज को समझ लिया। अगर यदि 360 बटे थीटा का मान सम आ रहा है तो एक माइनस करके प्रतिबिंब की संख्या निकल जाएगी। अगर 360 बटे थीटा का मान विषम आ रहा है तो वहां पर जो भागफल होगा वही आंसर हो जाएगा, उतना ही नंबर ऑफ इमेज हो जाएगा। लेकिन लेकिन विषम संख्या में दो केस होता है, इस बात को ध्यान रखिए। सम संख्या का सिंपल है, लेकिन विषम संख्या में दो केस है। वह क्या है, यदि वस्तु दोनों दर्पण के बीच के कौन समद्विभाजक पर ना हो, और दूसरा क्वेश्चन है यदि वस्तु दोनों दर्पण के बीच के कौन समद्विभाजक पर हो। अब यहाँ पर दो क्वेश्चन, यह जो है रोमन में वन और टू हमने लिखा है, यह दो क्वेश्चन यह विषम संख्या पर आधारित होता है। तो एक में जो कहा हमने, यदि दोनों वस, यदि दोनों दर्पण के बीच के कोण समद्विभाजक पर नहीं हो, अगर दोनों दर्पण के बीच के कोण समद्विभाजक पर नहीं हो तब तो 360 बटे थीटा ही हमारा आंसर हो जाएगा, है ना। जैसे मान लीजिए हमने एक एग्जाम्पल दिया है, जैसे 40 डिग्री कोण पर झुके दो समतल दर्पण के बीच 360 बटे चालीस अर्थात 9 प्रतिबिंब बनेगा, यही हमारा आंसर हो गया। तो यहाँ पर क्या है, ये क्वेश्चन तब लिया गया है जब ये समद्विभाजक पर नहीं है, है ना। यदि वस्तु दोनों दर्पण के बीच के कौन समद्विभाजक पर नहीं होंगे तब अगर मान लीजिए 40 डिग्री कोण पर रखा गया है और वह कोण समद्विभाजक पर नहीं है तो उसकी वैल्यू 360 बटे थीटा ही होती है, अर्थात वह 9 प्रतिबिंब ही देगा, ठीक है ना। लेकिन इसके विपरीत यदि वस्तु दोनों दर्पण के बीच के कोण समद्विभाजक पर स्थित हो तब उसकी वैल्यू 360 बटे थीटा माइनस वन हो जाती है। क्या हो जाती है, 360 बटे थीटा माइनस वन हो जाती है। जैसे मान लीजिए 40 डिग्री के कोण पर झुके दो समतल दर्पण के बीच 20 डिग्री पर कोई वस्तु रखी है तो प्रतिबिंब की संख्या 360 बटे चालीस माइनस वन अर्थात नौ चौके छत्तीस, नौ माइनस वन बराबर आठ। तो यह आपका दो केस हो गया। एक केस सबसे पहले हम लोगों ने सम संख्या का देखा जिसमें कोई लफड़ा है ही नहीं। अगर 360 बटे थीटा का मान सम संख्या आ रहा है तो सीधा उसमें क्या करना है, भागफल में वन माइनस करना है। जैसे 90 डिग्री पर निकाल रहे थे, 90 से नौ चौके छत्तीस चार हुआ और चार सम संख्या है इसलिए उसमें एक घटा दिए, तीन आंसर हो गया। विषम में भी कोई लफड़ा नहीं है। आपका जो सवाल है उसमें थीटा का मान देखेंगे और थीटा के मान से 360 को डिवाइड करके देखेंगे कि भागफल क्या आता है। अगर यदि हमारा भागफल विषम आ रहा है तो वही हमारा आंसर होगा।
और अब विषम में दो केस है। विषम में दो केस क्या है? अब जब मान लीजिए 360 बटे थीटा का मान विषम संख्या आ जाए तो उसमें दो केस बनता है। एक केस तो पहला ये बनता है यदि वस्तु दोनों दर्पण के बीच के कोण समद्विभाजक पर ना हो, और दूसरा बनता है यदि वह कोण समद्विभाजक पर हो, है ना। अगर वस्तु दोनों समतल दर्पण के कोण समद्विभाजक पर नहीं होगा तो फिर वही वाला कंडीशन लगेगा जो विषम का है, अर्थात 360 बटे थीटा पर जो मान निकलेगा वही आंसर होगा। लेकिन, लेकिन अगर दो समतल दर्पण के बीच में रखी गई जो वस्तु है वह कोण समद्विभाजक पर होगी, तब वह क्या हो जाएगा, वह 360 बटे थीटा माइनस वन हो जाएगा। यह जो ऑप्शन दूसरा है, है ना, 360 बटे थीटा माइनस वन हो जाएगा। और इसलिए क्या होगा, 40 डिग्री कोण पर झुके दो समतल दर्पण के बीच 20 डिग्री पर कोई वस्तु रखी है तो प्रतिबिंब की संख्या क्या हो जाएगी, 360 बटे चालीस माइनस वन अर्थात नौ माइनस एक बराबर आठ आंसर हो जाएगा। देखिए मित्र, अब हम आपको एक बात बताते हैं, इसमें होता क्या है। आप सम को समझ लिए कि सम में क्या करते हैं, अगर भागफल सम आ रहा है तो हम उसमें से एक माइनस करते हैं। वही चीज यहाँ दूसरा में भी आ रहा है। यह जो दो बराबर पार्ट में समतल दर्पण के बीच में जो, जो एकदम समद्विभाजक पर आ जाता है तो यहाँ सम वाला केस ही लागू हो जाता है, क्योंकि वह बराबर भाग में बढ़ जाता है और इसलिए वहां पर एक माइनस होता है। लेकिन आप जो पहला इसमें एग्जाम्पल देखिए विषम वाले में, इसमें क्या होता है, इसमें जब 360 बटे थीटा का माइनस विषम आता है तो विषम ही आंसर रह जाता है, अर्थात सम वाला जहां होगा उसमें वन माइनस करेंगे और विषम वाला जहां होगा उसमें वही आंसर हो जाएगा जो हो जाएगा। सम विषम का मतलब आप समझ रहे हैं 360 बटे थीटा का मान, 360 बटे थीटा का मान, यह विषम वाले केस में भी पहले में विषम आता है इसलिए वही प्रतिबिंब की संख्या रह जाती है जो है। लेकिन जब कोण समद्विभाजक पर, कोण समद्विभाजक पर स्थित होने की बात होती है ऑब्जेक्ट की, तो वहां पर हम लोग एक माइनस करते हैं, अर्थात यह बराबर बराबर पार्ट में बढ़ता है इसलिए यह विषम हो जाता है, सम हो जाता है और सम में माइनस वन करते हैं, इसलिए तीन सौ साठ बटे थीटा माइनस वन करते हैं और आंसर हमारा क्या आ गया, आठ आ गया। अब देखिए इस दो, यह आपने एक भी समझ लिया, दो भी समझ लिया, इस दो केस के अलावा एक तीसरा केस भी है कि 360 बटे थीटा का मान या तो सम आ सकता है, 360 बटे थीटा का मान विषम आ सकता है। अगर 360 बटे थीटा का मान विषम आता है तो आपने दोनों केस को देख लिया यह, और 360 बटे थीटा का मान अगर सम आता है तो आपने यह केस को भी देख लिया। अब एक केस और बनता है कि अगर 360 बटे थीटा का मान ना सम आए और ना विषम आए, अर्थात पूर्णांक में आ जाए, तब क्या कीजिएगा। देखिए यदि 360 बटे थीटा एक भिन्न संख्या हो, एक फ्रैक्शन नंबर हो जाए, 360 बटे थीटा एक भिन्न संख्या हो, तो प्रतिबिंब की संख्या उसके पूर्णांक के बराबर होगी। किसके बराबर होगी? उसके पूर्णांक के बराबर होगी। एग्जाम्पल में जैसे मान लीजिए हम थीटा का मान 50 डिग्री ले लेते हैं, अगर थीटा हमारा मान लीजिए कि 50 डिग्री है तो यह क्या होगा, 360 बटे थीटा निकालेंगे, मतलब 360 बटे 50 करेंगे और इसमें क्या आ गया आप पाते हैं सात पूर्णांक दस बटे पचास या सेवन है ना, होल्ड वन बाय फाइव ये आ रहा है। तो इसमें सात पूर्णांक एक बटे पाँच जो आया, इसमें पूर्णांक कितना है सात, इसलिए नंबर ऑफ इमेजेस कितना हो जाएंगे सात, ये सेवन ही हमारा आंसर हो जाएगा। अर्थात पूर्णांक के रूप में जो हो जाएगा वही आंसर हो जाएगा। यह तीसरा केस है। तो हमको लगता है केस वन, केस टू और केस थ्री तीनों ही आपने समझ लिया। केस वन तो सिंपल है कि वह तीन सौ साठ बटे थीटा का मान अगर सम आ जाए तो हम लोग क्या करते हैं, उसमें एक माइनस करते हैं। केस दो भी सिंपल है, तीन सौ साठ बटे थीटा का मान अगर विषम आ जाए तो वही आंसर हो जाएगा। अब विषम में दो कंडीशन है, जैसे मान लीजिए हम इसको ए लिख देते हैं और इसको बी लिख देते हैं, ए और बी। कंडीशन ए क्या कहता है कि यदि दोनों दर्पण के बीच कोण समद्विभाजक पर नहीं हो, अगर कोण समद्विभाजक पर नहीं होगा तो वह जो हो जाएगा भागफल तीन सौ साठ बटे थीटा का मान जो होगा वही आंसर हो जाएगा। लेकिन अगर दोनों दर्पण, अगर ऑब्जेक्ट दोनों दर्पण के बीच के कोण समद्विभाजक पर होगा तब फिर क्या होगा, वही वाला तीन सौ साठ बटे थीटा माइनस वन वाला केस लगेगा और यहाँ पर वन माइनस करेंगे। जैसे एग्जांपल हमने कहा था चालीस डिग्री कोण पर झुके दो समतल दर्पण के बीच बीस डिग्री पर कोई वस्तु रखी है तो प्रतिबिंब की संख्या तीन सौ साठ बटे थीटा माइनस वन अर्थात नाइन माइनस वन और एट। यह भी आपने सीख लिया। यह दोनों केस को आपने देखा दो नंबर में। और तीसरा केस तो सिंपल है, यदि तीन सौ साठ बटे थीटा एक भिन्न संख्या हो तो प्रतिबिंब की संख्या उसके पूर्णांक के बराबर होगी। जैसे मान लेते हैं कि थीटा का मान पचास डिग्री है तो तीन सौ साठ बटे पचास जब हम करेंगे तो यह कितना आ जाएगा, सात पूर्णांक एक बटे पाँच आएगा। यह तीन सौ साठ बटे थीटा का मान है सात पूर्णांक एक बटे पाँच, तो इसमें हमको पूर्णांक को ले लेना है, जो पूर्णांक होगा वही आपका आंसर होगा। यह सात पूर्णांक एक, एक बटे पाँच जो है seven hold one by five है, इसमें आंसर पूर्णांक कितना हो गया सात, इसलिए number of image कितना हो जाएगा सात, इसलिए number of image अर्थात प्रतिबिंब की संख्या कितना हो गया सात। तो हमको लगता है कि अब आपने तीनों ही केस को समझ लिया, वन टू थ्री। सम में सिंपल, विषम में दो केस है, एक समद्विभाजक पर ना हो और एक समद्विभाजक पर हो। अगर समद्विभाजक पर ना हो तब तो वही आंसर हो गया जो तीन सौ साठ बटे थीटा का मान हो जाएगा, और अगर समद्विभाजक पर हो है ना तब तीन सौ साठ बटे थीटा माइनस वन लगानी होगी, अर्थात जो सम वाला केस था वही इसमें लगानी होगी। यह दूसरा हो गया। और तीसरा तो आप जान ही रहे हैं, यदि तीन सौ साठ बटे थीटा एक भिन्न संख्या हो तो प्रतिबिंब उसके पूर्णांक के बराबर होगी। यहाँ पर मित्र यह जो टॉपिक था, यदि दो समतल दर्पण थीटा कोण पर झुके हों तो उनके बीच रखी वस्तु के प्रतिबिंबों की संख्या गणना निम्न प्रकार से की जाती है। यह टॉपिक यहीं पर एंड करता है और इससे बहुत ही ज़्यादा ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं। जब भी number of images की, इमेजेज की संख्या पूछी जाती है तो इससे सवाल रहते हैं। इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से आप समझ लें और इसको आराम से एग्जाम में सॉल्व करें। आज वीडियो को यहीं एंड करते हैं। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद।